Hello friends, welcome to StudyTricks। इस लेक्चर सीरीज में हम डिस्कस कर रहे हैं साइंस के टॉपिक वाइज क्वेश्चन। तो इसमें हम डिस्कस करेंगे केमिस्ट्री के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और साथ ही देखेंगे उनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट। तो आज हमारा टॉपिक है परमाणु संरचना। तो आप इसकी प्रैक्टिस अच्छे से करें। Freinds Agar aap इन क्वेश्चन का पीडीएफ चाहते हैं तो आप मेरे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। फ्रेंड्स, पहले क्वेश्चन को आपको खुद से ट्राई करना है, उसके बाद ही इसका आंसर देखना है। आप चाहें तो आंसर चैट बॉक्स में टाइप कर सकते हैं या फिर अपने माइंड में सोच सकते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन दिया गया है, न्यूक्लियस यानी कि नाभिक में परमाणु क्रमांक यानी कि एटॉमिक नंबर को दर्शाता है। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सब जानते हैं, परमाणु के नाभिक में दो कण पाए जाते हैं, एक होता है न्यूट्रॉन, दूसरा प्रोटॉन। तो जो एटॉमिक नंबर यानी कि परमाणु क्रमांक को दर्शाता है, कौन दर्शाता है? प्रोटॉन। तो आप इसका ध्यान रखें, नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन की संख्या को क्या कहते हैं? परमाणु संख्या या परमाणु क्रमांक। फ्रेंड्स, आपको एक चीज़ और ध्यान रखना है, अगर आपसे पूछा जाए द्रव्यमान संख्या क्या होती है यानी कि एटॉमिक वेट, तो किसी भी तत्व का द्रव्यमान संख्या कितना होता है? प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन। तो आप इसे ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक हाइड्रोजन एटम में कितने न्यूट्रॉन होते हैं? फ्रेंड्स, हाइड्रोजन में कोई भी न्यूट्रॉन नहीं होता है, तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, कुछ नहीं। जैसा कि आप सब जानते हैं, हाइड्रोजन को हम इस तरह से लिखते हैं, ये क्या है? इसकी प्रोटॉनों की संख्या, और ये क्या है दोस्तों, जो ये ऊपर लिखा होता है ये क्या होता है? द्रव्यमान संख्या। तो यहाँ पर कोई भी देख सकते हैं आप, कोई भी न्यूट्रॉन नहीं दिया गया है। ये किसकी संख्या है? प्रोटॉनों की संख्या। तो इसमें कोई भी न्यूट्रॉन नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस परमाणु का व्यास सबसे बड़ा है? फ्रेंड्स, आवर्त सारणी में अगर हम ऊपर से नीचे की ओर बढ़ते हैं तब क्या होता है? परमाणु त्रिज्या बढ़ती है। तो आप सब देख सकते हैं जितने भी यहाँ तत्व दिए गए हैं सब हैलोजन तत्व दिए गए हैं। तो हैलोजन तत्व आवर्त सारणी में कौन से समूह में रखे गए हैं? सत्रहवें। तो इनमें जो क्रम होता है, सबसे पहले फ्लोरीन, फिर क्लोरीन, फिर ब्रोमीन, उसके बाद आयोडीन आती है। तो यानी कि सबसे नीचे कौन आएगा? आयोडीन। तो परमाणु क्रमांक जो सबसे ज़्यादा किसका होगा? आयोडीन का। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, आयोडीन का परमाणु संख्या कितनी होती है तो आप ये भी ध्यान रख सकते हैं, तिरपन।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किन कणों में सकारात्मक आवेश होता है? फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से किन कणों में सकारात्मक आवेश होता है? तो इसमें दोस्तों एक ही ऑप्शन आपको करेक्ट करना है। तो किसमें होता है? प्रोटॉन में। इसमें हमारा ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। और ये कितना होता है? एक पॉइंट छः दस की घात माइनस उन्नीस कूलाम। फ्रेंड्स, इतना ही आवेश किस पे होता है? इलेक्ट्रॉन पर होता है, लेकिन ये किस में होता है? निगेटिव में, यानी नकारात्मक। तो इसमें ये माइनस लग जाता है। बात करते हैं न्यूट्रॉन की, तो न्यूट्रॉन पर कोई आवेश नहीं होता है, यानी कि आवेशहीन होता है। तो आप इसको भी ध्यान रख सकते हैं, इससे रिलेटेड भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पाँच, इलेक्ट्रॉन के समतुल्य प्रतिद्रव्य कणों को कहा जाता है। फ्रेंड्स, इलेक्ट्रॉन के समतुल्य यानी कि इलेक्ट्रॉन की तरह किसे हम कहा जाता है? पॉजिट्रॉन को। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। तो इसे फ्रेंड्स इलेक्ट्रॉन के समतुल्य क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसका द्रव्यमान इलेक्ट्रॉन की बराबर होता है। कितना होता है? नौ पॉइंट एक दस की घात माइनस इकतीस के जी। तो उसका द्रव्यमान इलेक्ट्रॉन के बराबर होता है। और इस पर आवेश कितना होता है? इस पर आवेश भी एक पॉइंट छः दस की घात माइनस उन्नीस, लेकिन इस पर आवेश पॉजिटिव में होता है और इलेक्ट्रॉन पर किसमें होता है? निगेटिव में। तो आपको ये भी चीज़ ध्यान रखना है। तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, पॉजिट्रॉन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर छः। तो इसमें अभिकथन और कारण दिया गया है। तो परमाणु विखंडन की घटना अत्यधिक ऊर्जा उत्पन्न करती है, तो ये सही है हमारा। नेक्स्ट कारण, ये प्रक्रिया जिसमें एक नाभिक दो भागों में टूट जाता है परमाणु विखंडन कहलाता है। तो फ्रेंड्स आप सब जानते होंगे, अगर परमाणु के नाभिक एक से अधिक भाग में टूट जाता है तो उसे हम क्या कहते हैं? नाभिकीय विखंडन। मान लो ये एक हमारा ना परमाणु नाभिक है और ये दो भागों में टूट गया, तो ये भी सही हो जाता है। तो इसमें फ्रेंड्स हमें आन-, सही आंसर टिक करना है। तो ये दोनों ही कथन सही है, लेकिन ये इसका सही स्पष्टीकरण नहीं है। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स आपको एक चीज़ और ध्यान रखना है, अगर कोई भी परमाणु नाभिक टूट रहा है तो इसका पहले का द्रव्यमान मान लो एम वन है और इसे जोड़कर एम टू आ रहा है, तो इसके द्रव्यमान में कुछ कमी आ जाती है, यानी कि पहले के द्रव्यमान से एम वन हमारा बड़ा होगा, एम टू ज़्यादा, एम टू हमारा, एम वन हमारा बड़ा होगा, एम टू हमारा छोटा होगा। तो ये द्रव्यमान की कमी को हम क्या कहते हैं? द्रव्यमान क्षति। तो इससे रिलेटेड भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेते हैं। तो इसमें ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य की ऊर्जा किस माध्यम से उत्पन्न होती है? फ्रेंड्स, सूर्य की ऊर्जा किस माध्यम से उत्पन्न होती है? परमाणु संलयन या नाभिकीय संलयन संलयन। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट हो जाएगा। इसमें क्या होता है, छोटे छोटे परमाणु नाभिक जुड़कर एक बड़ा परमाणु नाभिक बनाते हैं और अत्यधिक ऊर्जा उत्पन्न करते हैं। तो इसी के थ्रू सूर्य से ऊर्जा उत्पन्न होती है। तो आपको ध्यान रखना है। फ्रेंड्स, इसमें भी ये होता है, अगर ये हमारा इसका द्रव्यमान यानी कि छोटे नाभिकों का द्रव्यमान और बड़े नाभिक का द्रव्यमान, तो जो पहले द्रव्यमान था और जो बाद में द्रव्यमान था, तो पहले वाला द्रव्यमान बड़ा होगा छोटे बा, बाद वाले द्रव्यमान से। तो यही द्रव्यमान की कमी को हम क्या कहते हैं, द्रव्यमान क्षति। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक ऑक्सीजन परमाणु में कितने संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो इसके लिए आपको पता होना चाहिए संयोजी इलेक्ट्रॉन कैसे कहते हैं। तो संयोजी इलेक्ट्रॉन वो होते हैं किसी भी तत्व के बाहरी कक्षा में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या को हम क्या कहते हैं, संयोजी इलेक्ट्रॉन। और इसी तरह से एक प्रकार के इलेक्ट्रॉन और कहा जाता है कोर इलेक्ट्रॉन को। तो कोर इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, जो अंदरूनी कक्षा में उपस्थित होते हैं उन्हें हम कोर इलेक्ट्रॉन कहते हैं। अब आप सब जानते होंगे ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक कितना होता है, छः। तो इसका जब हम लिखते हैं तो इस तरह से लिखते हैं one S two, two S two, two P four. तो इसकी बाहरी कक्षा में कुल कितने इलेक्ट्रॉन हैं, दो और दो चार, दो और चार छः, यानी कि ये क्या है इसके संयोजी इलेक्ट्रॉन। तो इसमें ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगर आपसे पूछा जाता है इसमें कोर इलेक्ट्रॉन कितने हैं, तो आपको ध्यान रखना है इसके अंदरूनी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, दो। तो इसके कोर इलेक्ट्रॉन कितने हुए, दो। तो आप ये भी ध्यान रखें, इससे भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, इनमें से कौन सी रासायनिक प्रतिक्रिया नहीं है? तो आप सब आसानी से आंसर दे सकते हैं, कौन सी रासायनिक प्रतिक्रिया नहीं है, गुरुत्वाकर्षण। तो इसमें ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अब गुरुत्वाकर्षण में क्या होता है, दो पिंडों के मध्य लगने वाले आकर्षण बल को हम गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं। इसे हम इस तरह से लिखते हैं, बराबर G M one into M two upon R square. तो ये गुरुत्वाकर्षण का फॉर्मूला होता है बल का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से कौन सा रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है? फ्रेंड्स, रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण कौन सा है? निष्क्रियकरण, जिसे हम क्या कहते हैं, न्यूट्रलाइजेशन। तो न्यूट्रलाइजेशन में क्या होता है, अम्ल और क्षार की जब हम अभिक्रिया कराते हैं तब लवण और जल बनता है। तो इसका उदाहरण आप देख सकते हैं, अगर हम H C L, H C K L क्या है हमारा एक अम्ल है और एन ओ एच क्या है हमारा क्षार है। जब हम इसकी अभिक्रिया कराएंगे तब क्या बनेगा, एन ए सी एल और एच टू ओ। तो आप इसका ध्यान रखें।
तो इसमें ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, निम्नलिखित में से ऑक्सीडेशन प्रतिक्रिया के बारे में क्या सही नहीं है? तो आप इसके ऑप्शन देख सकते हैं। एक पदार्थ में ऑक्सीजन की यानी वृद्धि या उससे उसमें से हाइड्रोजन हटने को ऑक्सीकरण कहा जाता है, बिल्कुल सही। नेक्स्ट बी, वो पदार्थ जो ऑक्सीकरण के लिए ऑक्सीजन देता है या हाइड्रोजन को हटाता है ऑक्सीकारक कहलाता है, ये भी सही। वनस्पति तेल का हाइड्रोजनीकरण एक ऑक्सीकरण की प्रतिक्रिया है, तो ये गलत है। ये किसका उदाहरण है? रिडक्शन यानी कि अपचयन का। नेक्स्ट है, धातुओं में जंग लगना ऑक्सीकरण प्रतिक्रिया का एक प्रभाव है, तो ये भी सही है। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। तो आपसे इसमें गलत पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी रासायनिक प्रतीकों के बारे में सच नहीं है? तो सारे ऑप्शन देख लेते हैं। ये तत्वों के नामों के लिए आशुलिपि यानी शॉर्ट हैंड संकेतक है, तो ये भी सही है। ये प्रतीक एक या दो अक्षरों से होता है, ये भी सही है। ये जेम्स चैडविक और जे थॉम्सन द्वारा प्रस्तावित किए थे, तो ये गलत है। नेक्स्ट है, क्लोरीन के लिए रासायनिक प्रतीक सी एल है, तो ये भी सही है। तो इसमें आपको ध्यान रखना, ऑप्शन नंबर इसमें सी करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, इनके प्रतीकों को सबसे वाले सबसे पहले किसने बताया था? जे जे बर्जिलियस ने। तो आप चाहें तो उनके नाम को ध्यान रख सकते हैं। ऑप्शन सी इसमें करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और जितना ज़्यादा हो सकता है वीडियो को शेयर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ऑक्सीकरण प्रतिक्रिया में निम्नलिखित में से क्या होता है? तो आप इसका ऑप्शन देख सकते हैं, इलेक्ट्रॉन में वृद्धि नहीं, इलेक्ट्रॉन में कमी, तो हाँ ये ऑप्शन हमारा सही करेक्ट हो जाएगा। इलेक्ट्रॉन में कमी होती है ऑक्सीकरण में। मान लो आपके पास कोई तत्व है जेड एन जिंक, तो इसमें अगर दो इलेक्ट्रॉन निकल जाएंगे तब क्या होगा? इसमें ऑक्सीकरण होगा। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, ये थे केमिस्ट्री के most important question. I hope आपने इनकी प्रैक्टिस अच्छे से की होगी। अगर आपने इनकी प्रैक्टिस अच्छे से की है तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको अपने आने वाले एग्जाम में ज़रूर हेल्प मिलेगी। तो इसी तरह से आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी की टॉपिक वाइज क्वेश्चन की वीडियो मिलती रहेंगी। तो आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में अपने नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।